चलो हो विदो 21st नमर कॉश्चन से चलो बात करते हैं कौन्स एक्साइज है हमारे पास हमारे पास एक्साइज 27 ए ठीक है 21st नमर कॉश्चन में कुछ कहा जा रहा है देखते है जा रहा find the vector equation of a line passing through the point having position vector i cap plus 2j cap minus 3 मैं लिखता हूँ 1,2,3 समझ जाना क्या है 1i cap plus 2j cap minus 3 cap and parallel to the line joining the point with position vector कितना i cap minus j cap plus 5k cap यानी 1 minus 1 5 और 2i cap plus 3j cap minus 4k cap यानी 2 3 minus 4 अब समझना ये मेरे पास क्या है r1 vector और इन दोनों से पास होने वादा line मेरे पास m vector होगा जिसके की वो line parallel होगा तो मेरे पास line equation क्या हो जाएगी vector form में r1 vector plus lambda m vector चलो सबसे फिले r1 vector निकाल लेते है r1 vector दिया ही हुआ है यहां place कर जेते है i cap plus 2j cap minus 3k cap plus lambda m कितना हो जाएगा 2 minus 1 1 होगा i cap 3 minus minus 1 तो plus 4 हो जाएगा plus 4j cap minus 4 minus 5 minus 9k cap यह मेरे पास होगा line equation in vector form अच्छा अब कार्टिक्शन format में आते हैं कार्टिक्शन format में xr को कैसे लिख सकते है अपन x i cap plus y j cap plus z g cap और यह मेरे पास क्या हो जाएगा 1 plus lambda i cap 2 plus 4 lambda j cap तो मेरे पास x क्या होने वाला यह होने वाला है 2 plus 4 lambda और z क्या होने वाला है x minus 1 by 1 equal to y minus 2 by 4 equal to z plus 3 by minus 9 equal to lambda i यह फिर lambda मा लिखो बात बराबर है यह वने वाला मेरे पास Cartesian equation of a line अब जो देखते हैं अगला सवाल देखते हैं वही 22 number question में हम लोगों से क्या कहा जाड़ा है find the coordinates of foot of perpendicular drawn from the point A कितना दिया हो है हमारे पास so 1,2,1 to the line joining the point B यानि की 1,4,6 and C यानि की 5,4,4 हम लोगों के पास point दिया हुआ है उस point से हम लोग एक perpendicular डालते हैं एक line पे जो की इन दोनों point को जोड़ के बनाया गया है आपको वो foot of perpendicular निकालना है मतलब कहां पे वो perpendicular meet कर रहा है मतलब मेरे पास यह point है A 1,2,1 यहां पे मानलों दो point है B 1,4,6 और यहां पे है C 5,4,4 इन दोनों point को जोड़ते हैं मेरे पास एक line बनाया गया उस line पे एक point से perpendicular डाला गया आपको यह वाला point निकालना है इसको मानल लेता हूँ M ठीक है उद मीं मानल सकते M मानल लिया मैंने y2-y1,z-z1 by z2-z1, तो x-x1 नहीं है कि x-1, x2 कितना है मेरे पास? 5-1, y-1 यहां पे 4-4 यहां पे 0 हो जाएगा और यहां पे z-1 यहां पे z-6 और 4-6, यह क्या हो जाएगा मेरे पास? x-1 by 4, y-4 by 0, और यह z-6 by minus 2 suppose इसको मैं lambda की वरावर मान लेता हूँ, अगर मैं इसको lambda की वरावर मानलूँगा, तो मैरे पास x क्या होने वाला है 4 lambda plus 1 4 lambda plus 1 y क्या होने वाला? 0 lambda plus 4 यहां पे 4, और z क्या होने वाला है? minus 2 lambda plus 6 मानस 2 लंडा प्लस 6 अब मेरे पास xyz की ये value आगए मैं suppose कर लेता हूँ कि m भी यहीं 3 होगा कैसे सर ऐसे कैसे सर पोज कर सकते हैं देखो bc line पर लाई करने वाले हर एक point इसको satisfy करेगा लेकिन उसमें lambda की value अलग-अलग होगी तो मैं मान लेता हूँ m के लिए lambda की value कुछ और होगी उसको मैं लोग find कर लेंगे लेकिन m को मैं मान लेता हूँ यही वाला point तो m क्या होने बाद मैंने पास 4 lambda प्लस 1 4 और minus 2 lambda प्लस 6 अब देखना अगर मैं am निकाल लू और उसका dot मैं bc के साथ करूँ तो क्या वो 0 होगा क्यों क्यों कि यह दुनों परपेंडिक उज़र तुमको बता हुआ अगर दो लाइन परपेंडिक उज़र तुमका dot product हमें साथ 0 होता है क्योंकि dot product में cost चीटा आता है और cost चीटा पाई-बाई-टू पे 0 हो जाता है ठीक है अगर मैं am निकाल लू तो am क्या होने वाला मेरे पास 4 lambda plus 1 minus 1 नहीं कि 4 lambda लेखी ज़िता हूँ पूरा 4 lambda plus 1 minus 1 4 minus 2 और यहां minus 2 lambda plus 6 minus 1 ठीक है आप solve कर लेते हैं जरा यह होने वाला है 4 lambda यह होने वाला है 2 और यह होने वाला है मेरे पास minus 2 lambda plus 5 अब मेरे पास यह am आ गया अब इस AM का अगर मैं BC के साथ dot product लूँ तो क्या वो 0 होगा? 100% 0 होगा तो देखते हैं, BC क्या होनबला मेरे पास देख वो BC जो आएगा क्या वो वही होगा जो इसका direction ratio है देखना, X2-X1 Y2-51, Z2-81 क्या यह वही होगा जो इसका direction ratio है हाँ, बिल्कुल होगा यानि कि इसका dot product अगर मैं इसका direction ratio के साथ करूँ तो क्या वो 0 होगा? हाँ भी बिल्कुल 0 होगा तो करके देखते हैं यह होने वाला मेरे पास 4 lambda और यहां कितना है? 4 4 plus 2 into 0 plus minus 2 lambda plus 5 into minus 2 is equal to 0 यह होने वाला 16 lambda यह 0 और यह कितना होने वाला? यह होने वाला मेरे पास 4 lambda और minus 10 equal to 0 यह मेरे पास क्या होने वाला है? 20 lambda equal to 10 यह लेम्डा की value आगया मेरे पास 1 by 2 कुछ्ष मन्वगों से क्या कहा गया था? आपको coordinates ही निकाल ले हैं minus 1 plus 6 याने की 5 यह होगे मेरे पास coordinates of foot of perpendicular ठीक है भाई? अच्छा